करते हैं जो स्काइचप है इसके अंदर हम आगर वाल के अंदर हमें कोई खिड़ी की दर्वाजा लगाना तो उसके लिए हम क्या करेंगे देखी मैं यहां पर फ्रंट जो मेरा यहां पर आता हूं ठीक है यहां पर मैंने मैंजर करके रखा है माप तोल यहां पर देखी 11 यह जो मैंने ठीक है डायरेक्शन यानि गाइडलाइन लिए इनके बीच में मैं दर्वाजा क्रियेट करना चाहता हूं और यहां पर देखी इसके हाइट देखी टोटल कंप्लीट 11 फिट है क्योंकि हमने 10 फिट बनाई थी अभी 11 फिट की हो है क्योंकि इसके अंदर जो हम इसको लेंगे शाथ फिट उपर तमXT है दिवार हमारी शाथ फिट पर जो गेट हमारे शाथ फिट हो छाहो थी ऊपर इसकों फिट辉च करते हैं एक rectangle ठीक है rectangle मैं हम यहां से और यह मैंने rectangle grid किया अब हम इसके उपर एक आर्क लेते हैं आप चाहएं तो आर्क को छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं ठीक है आप कितने हैं उन्चाया इसको निच्चा कर सकते हैं ठीक है आपर मैंने अर्क्रेट केया इसको मैं जो बीच की लाइन है तो है यहाई रिमूव को रहता हूं ठीक है अब इसको मैं चार इंच थोड़र सा अगे है ठीक है जो मेरा ठीक है यहां पर नीकाले लीत इसके बाद हम क्या करेंगे इसके अंदर ऑफ सेunkा धेथे हैं टून ईसी थी यहां पर टू गईिग इंच चीह इंहां देखे टू इंच का जो अफ सेट त्यार मैं क्या करता हूँ पुस्पूल कमांड से इसको जो हमारा ठीक है मेंगेट है उसको रिमूव कर देता हूँ पुस्पूल कमांड से मैं यहां से ठीक है यहां पर देखिए जो हमारा मेंगेट त्यार हो गया ठीक है आप चाहिए तो यहां से इसको रिमूव कर सकते हैं कुछ थोड़ा सा उच्छा बन गया लेकिन आप इसको यहां तक सर्फेस पर मिला भी सकते हैं ठीक है तो चली दोस्तों बात करते हैं जो हमारी लाइन है इनको अपरी मूग करें इनको है आप अटासते हैं यहां से अटासते हैं गाइडलाइन से हैं इसके अंदर आप चाहें तो यह रहा हमारा मेंगेट अब मैं चाहता हूं यहां पर दो खीड़की अभी हो गेट के साथ ठीक है तो वह खिड़किया कितनी उन्चाई पे हो ठीक है सबसे पहले हम हमारा जो एक फिट का माफ था भो लेते हैं ठीक है यहां से फिट से लेते हैं मैं मैंने रिमूव कर दिया था एक फिट ठीक है अब एक फिट यहां से मैं चाहता हूं तीन फिट के ओपर खिड़किया हुए तीन फिट ठीक है इसके उपर बेस्ट विटेंगे अभी है से गयराव फिट है दिवार से की तिन की जाराथ चीह यह इसे करता हूं मैं कि तीन फिट है ठीक है और यहां से एक निशान लगता हूं तीन क्वे हैं कि उन्चाहि कितनी कि मैं यहां से करने ज़ाने कि यहां तक हो जो खिड़ किया यह तक ऑगर आप आर को खिड़ किया लेना चाहें तो ओ आप यहां से तीन और दो कि शुर्य मैं इसको तोला सा बिल्कुल फ्रेंट कर देता हूं ठीक है यहांसे मैं तीन फिट कि यहांसे लेते हैं दूसरी जगह से यहांसे कई बार नहीं होता तो तीन और ग्यारा में से हमने यहांसे फिट हम यहां लेते हैं आसे था therefore आंके उपर हम यहांसे घरD डेते हैं ठीक है cocon हे यहांसे फिट aur है तो देखिया पर मैंने जो खिड़क्या लगाने वह भी आइट आरक के साथ यह से रेक्टैंगल मिद्धा रो LAU रेक्टेंगल और ड्रो अम चाता हूं आर्क यहां पर देखें आर्क आप किल्कियों में भी आर्क यूज कर सकते हैं ठीक है अब कि बार हमारा जो है एकदम एक्यूरेट है ठीक है यहां से चलते हैं अब हमने इसमें पुस्फिल कमांड के माद्य में से हाँ पे हमने कितना देना है फोरड टी थी ऑर यहां पिवी पोर इंच पनींच वोज अबधाने इसको ब्लैंक करना बीच से बीच का जो solid area है उसको हमने remove करना है वो हम यहां से करेंगे इसको ठीक है तो देखते हैं बिल्कुल सही है ठीक है अगला जो हमारा यह area है इसको भी हम clear कर देते हैं यहां से तो देखी दोस्तो यह हो गया हमारा जो main gate है वहां पे main gate और खीड किया हूं ठीक है बाद में हम इसमें glass वगयरा जो लकड़ी के frame है वो fit करेंगे ठीक है तो तब तक के लिए यह video आप देखिए और उसके बाद इसके अंदर हमें gate जो हमें main gate और जो door है वो कैसे लगाते हैं यह अगर हमें अंदर कहीं भी कोई दर्वाजा बगएरा लगाना ठीक है तो उसके उपर हम अगले टुटोरियल में जो है बात करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और लाइक मैं वीडियो थेंक